नमस्ते और ओम शांति आप सब श्रोताओं को। आपको स्वागत है आपके ही चैनल पर seek the soul the truth lies within. और आज के वरदान में आगे जाने से पहले जो लोग इंस्टाग्राम पर इसको सुन रहे हैं वो नीचे एक लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, जहाँ पर जाकर के आप पूरे चैनल पर क्या क्या चीज़ें हैं शेयर करी गई हैं, चाहे वो योग आसन हो, चाहे डाइट हो, चाहे रिलेशनशिप्स हो, और डिप्रेशन के बारे में भी है। अगर आप शेयर करना चाहें वो भी आप कर सकते हैं। तो आज के वरदान में हम आगे बढ़ते हैं। इसी के साथ में 210वें दिन के ईश्वरीय वरदान में आज परमात्मा कहते क्या हैं, क्या याद दिलाते हैं। कहा तो बहुत कुछ है परमात्मा ने, लेकिन वो चीज़ें हम बार बार भूल जाते हैं, तो इसलिए परमात्मा बार बार रिपीट करते हैं हर एक चीज़ को अलग अलग तरीकों से। तो आज परमात्मा कहते हैं कि मनन शक्ति द्वारा, मनन शक्ति मतलब कोई सी चीज़ को बार बार सोचने से, उसको बार बार गहराई से सोचने से हम उसको मनन करते हैं, मनन करें कहें या चिंतन कहें, तो मनन शक्ति द्वारा वेस्ट के वेट को, वेस्ट थॉट्स के, व्यर्थ संकल्पों के के वेट को, भारीपन को समाप्त करने वाले सदा शक्तिशाली भव। तो परमात्मा हमें शक्तिशाली बनने की एक और सीख दे रहे हैं। तो देखें विस्तार में परमात्मा कहना क्या चाहते हैं। बाबा कहते हैं आत्मा पर वेस्ट का ही वेट है। वेस्ट थॉट्स का क्या होगा, कैसे होगा, क्या करेंगे, कब करेंगे, कौन करेगा। तो जब हमारी इच्छाएँ बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं तो हमारे वेस्ट थॉट्स बहुत बढ़ जाते हैं। वेस्ट थॉट्स में हम औरों को हम ब्लेम भी कर सकते हैं, किसी को हम बदनाम करने की कोशिश कर सकते हैं, किसी को हम अपना ये रास्ते का पत्थर समझ करके बार बार उसके ऊपर ही फोकस करना, उस पत्थर को तोड़ने की कोशिश करना बार बार कि इसकी वजह से हुआ, इसने ऐसे नहीं किया तो ऐसा होता, उसने ऐसे क्यों बोल दिया मेरे को। ये सारी चीज़ें वेस्ट थॉट्स हैं जिसमें कि हम आत्मा दिन भर जूझी रहती है, उलझी रहती हैं, तो हम अपना वेट, भारीपन बढ़ाते हैं। कई सारे लोगों को माइग्रेन जैसी प्रॉब्लम्स हो चुकी हैं इस कारण से, ज़्यादा सोचने से। कई सारे लोगों को हार्ट की प्रॉब्लम्स हुई हैं ज़्यादा सोचने से, और किसी किसी को तो सरदर्द होता है बहुत ज़्यादा सोचने से। तो वो सरदर्द होना, माइग्रेन होना, हार्ट की इश्यूज होना, ये सब कुछ भारीपन है। परमात्मा चाहते हैं इस चीज़ को हम हटाएं, तो उसके लिए परमात्मा ने हमें ज्ञान दिया हुआ है ब्रह्मा कुमारी इसमें, जिसके बारे में अगर हम सोचते रहें, उसको हम अगर मनन करते रहें, चाहे वो ड्रामा का ज्ञान हो, चाहे वो आत्मा का ज्ञान हो, चाहे परमात्मा का ज्ञान हो, चाहे अब कलयुग कितना समय रह चुका है उसका ज्ञान हो, चाहे दुनिया में सारी चीज़ों को साक्षी होकर के, डिटैच होकर के कैसे देखना है सारी चीज़ों को, उस चीज़ का ज्ञान हो, चाहे परमपिता परमात्मा इस नई सृष्टि की रचना कैसे करते हैं उस चीज़ का ज्ञान हो, मन में शांति कैसे लाएं, मेडिटेशन कैसे करें, परमात्मा की याद में कैसे रहें, उस चीज़ का ज्ञान हो। बहुत गहराई का ज्ञान है। ये सब कुछ अगर हम दिन भर इनमें अगर हम अपने आप को उलझाए रखें तो बाकी सारी उलझनें खत्म हो जाएंगी। तो मनन शक्ति द्वारा वेस्ट के वेट को समाप्त करने वाले सदा शक्तिशाली भव। परमात्मा कहते हैं आत्मा पर वेस्ट का ही वेट है।
वेस्ट संकल्प, वेस्ट वाणी, वेस्ट कर्म। अरे बोलना तो बोल दिया, कौन सी बड़ी बात है, मैं तो मजाक में बोल रहा था, लेकिन वो उस चीज़ का किसी और के ऊपर असर पड़ा, आपने वो चीज़ एक संकल्प क्रिएट किया, वो भी एक एनर्जी ऊर्जा है जो कि पूरे दिन आपके अगर मन में चलते रही। अगर आपने व्यर्थ बात बोल दी किसी को, किसी का मन दुख गया, तो आपके दिन भर आपके मन में चलता रहता है, है कि नहीं है? तो वो भी एक वेस्ट बन जाता है। बोलना चाहिए था, ठीक बोला, अच्छा बोला, उसको कैसे फील हो रहा होगा, कितने थॉट्स हो जाते हैं क्रिएट। तो इससे अच्छा कि वेस्ट थॉट्स ही ना क्रिएट करो, वेस्ट बोल ही ना बोलो, हँसी मजाक एक लिमिट तक करो, रॉयल तरीके से करो, बेकार का हँसी मजाक नहीं करना, किसी की टांग नहीं खींचनी है जिससे कि इंसान को दिन भर उसको एक ऐसे लगे कि मेरे को क्यों बोल दिया उसने। हमारी वजह से किसी और के थॉट्स बहुत ज़्यादा चल जाए, वो भी एक क्या होता है, बद्दुआ बन जाती है, वो भी एक वेस्ट का एक वेट बन जाता है। तो कितनी सारी चीज़ें हैं। <coughs> एक्सक्यूज मी। फिर बाबा कहते हैं अब इस वेट को खत्म करो। ये जो हमने वेट बना के रखा है इसको क्या करें, खत्म करो। इस वेट को समाप्त करने के लिए सदा सेवा में बिजी रहो। अब सेवा क्या चीज़ है? सेवा सिर्फ ये बोलने वाली नहीं कि मैं आपके साथ में ये चीज़ें शेयर कर रहा हूँ जिससे आपको फायदा हो रहा है, तो सिर्फ यही सेवा है। सेवा मतलब अगर आप अपने मन से किसी के बारे में अपवित्र सोचते हैं तो वो डिससर्विस हो गई। अगर आप औरों के बारे में अच्छा सोचते हैं, औरों के, औरों को दुआएं देने के बारे में सोचते हैं, औरों के लिए आप प्रे करते हैं, तो वो आपके सेवा हो जाती है। किसी आजू बाजू वाले के साथ में, जैसे परमात्मा ने कहा, कोई भी अगर आपकी निंदा करे, स्तुति करे, अपमान करे, अपमान करे आपका, आपको हानि पहुंचाए, लेकिन कोई भी अगर आप उसको दुश्मन मानते हैं तो आप उस समय वेस्ट थॉट्स क्रिएट कर रहे हैं और औरों के बारे में गलत सोच रहे हैं, तो वो भी आपके लिए भार बन जाएगा। तो हल्का रहें, वो उनके संस्कार है, मेरे क्या संस्कार है, मुझे उस पर फोकस करना है। तो कुछ ही दिन पहले मेरे साथ भी ऐसे हुआ, आजू बाजू में किसी के, किसी ने कुछ ऊँची आवाज़ में मेरे साथ में बोला, लेकिन मैंने अपनी आवाज़ को कंट्रोल में रखा, परमात्मा की देन है शक्ति से। उनको गिल्ट फील हुआ, उन्होंने आके माफ़ी मांगी, मुझे कुछ नहीं हुआ, वो भारी हुए, क्योंकि माफ़ी मांगने मतलब सोचना तो पड़ेगा ना कि मैंने ऐसे नहीं बोलना चाहिए था, ऐसे नहीं करना चाहिए था, ये उनका भारीपन हो गया। अगर मैंने भी रिप्लाई कर दिया होता ऊँची आवाज़ में तो वो मेरा भारीपन हो जाता। तो परमात्मा चाहते हैं कि हम इस वेट को हम घटाएं। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा? मगन शक्ति को बढ़ाओ। परमात्मा की याद में अगर हम दिन भर रहेंगे, अगर हम व्यर्थ संकल्पों में नहीं रहेंगे, हमारी एनर्जी लेवल्स अगर नीचे नहीं रहेंगे, तो जाकर के उनका असर नहीं पड़ेगा। कोई अगर आपको आके ऊँची आवाज़ में बोले, कोई आपको धमकी दे, कोई अगर आपके साथ में बुरा करे, तो उसका असर आपको नहीं पड़ेगा, बिकॉज आप एक ऊँची वाइब्रेशन में हैं। लेकिन अगर आप पूरे दिन भर व्यर्थ चीज़ें, व्यर्थ बातें, व्यर्थ बोल आपस में करते रहे, फैमिली मेंबर्स के बीच में करते रहे, फिर बाहर से कोई व्यक्ति आया, उसने कुछ कह दिया, तो उस समय आपकी स्थिति कैसी रहेगी? उस समय आपकी स्थिति बिल्कुल डोलेमान रहेगी।
आपको छोटी छोटी बातों का असर होगा बिकॉज़ आपने अपनी वाइब्रेशंस को लो कर दिया है, व्यर्थ बातें करके, व्यर्थ सोच करके, व्यर्थ कर्म करके। परमात्मा चाहते हैं हम प्रोटेक्टेड रहें, सेफ़ रहें। तो फिर बाबा कहते हैं, मनन शक्ति से आत्मा शक्तिशाली बन जाएगी, है ना? बाहर के तीर बाण जो हैं वो हमें चुभेंगे नहीं किसी के। जैसे भोजन हजम करने से खून बनता है, भोजन खाने से खून बनता है, तभी तो हम खाते हैं भोजन। फिर वह शक्ति का काम करता। ऐसे मनन करने से आत्मा की शक्ति बढ़ती है। अगर हम pure thoughts, powerful thoughts, knowledge के थॉट्स, यही चीज को अगर आप पूरे दिन भर सोचते रहें, मुझे आज समर्थ संकल्प करने हैं, ये जो मैंने सोचा ये व्यर्थ है, इसको मैं परिवर्तन कर दूं, इसको मैं समर्थ बना दूं, प्योर थॉट्स बना दूं औरों के प्रति, तो वो क्या हो गया, वो भी एक मेडिटेशन होगी, वो भी एक मनन हो गया आपके लिए। तो वो चीज़ अगर आप पूरे दिन भर करते रहे, फिर आप एक्सपीरियंस करें कि कितना हल्कापन महसूस होता है दिन भर। और अगर आपको वो फील हो तो उस कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालिएगा कि हाँ, आज के वरदान का मुझे एक अच्छा असर हुआ, अच्छी फीलिंग हुई मुझे। तो परमात्मा कहते हैं उससे आत्मा की शक्ति बढ़ती है। तो आज आप ये मेहनत करें थोड़ी सी, थोड़ी देर के लिए कि आप व्यर्थ बातों से, व्यर्थ चिंतन से क्या होगा, कैसे होगा, कौन करेगा, कौन, हर चीज़ ड्रामा फिक्स्ड है, हर चीज़ कल्याणकारी है, प्रोवाइडेड आप परमात्मा से जुड़े रहें, आप व्यर्थ संकल्प ना करें, व्यर्थ बोल ना करें, व्यर्थ कर्म ना करें। तो आज का आपका दिन शुभ हो, आप सुखी रहें, स्वस्थ रहें। ओम शांति।